हेलो एवरीवन, आज हम लेकर आए हैं फ्रेश मटर के पराठे। ये है मटर और हम इनमें निकाल रहे हैं। तो अब हम आपको बताते हैं फिर आगे क्या प्रोसीजर है। Hello everyone, welcome to Goldie's tasteful kitchen. हमने ये दो कप भर के ना हरे मटर ले लिए हैं, इनको फ्रेश निकाला है। और दो इंच हमने ना अदरक को छील के ले लिया है, एक हरी मिर्च बीज निकाल के ले ली है। इसको अब हम मिक्सी ग्राइंडर जार में पल्स मोड पे पीस लेंगे दरदरा। और ये देखिए कुछ ही सेकंड्स में ना ये इस तरह का दरदरा पिस जाएगा। हमने बिना पानी डाले इसको पीसा है। पैन में हमने एक चम्मच घी डाल दिया है, एक से डेढ़ चम्मच। इसमें हमने डाला है एक चम्मच जीरा। जब जीरा भुन जाएगा तो अब हम इसमें डाल देंगे मटर। सारी मटर डालने के बाद ना हम इसको भूनना शुरू करेंगे। इसमें क्या है कि जो पानी है ना, मॉइस्चर है, वो सूख जाए। जब तक मटर भुन रहा है, हमने लिया है ये ढाई कप आटा, रेगुलर आटा। उसमें एक चम्मच डाल रहे हैं हम घी, थोड़ा सा डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार, और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ना इसको सॉफ्ट डो लगाएँगे। हम ना ये 10 से 12 पराठे का आटा लगा रहे हैं। और ये देखिए इतना सॉफ्ट हम ये आटा लगाएँगे, सॉफ्ट, ताकि फीलिंग के समय ना पराठा टूटे नहीं। अब इसको हम ढककर 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। और ये देखिए चलाते हुए हमने इसको भून लिया है। नॉन स्टिक कढ़ाई में हमने इसको भूना है। आप भी नॉन स्टिक कढ़ाई लेने की कोशिश कीजिए। अब हम डाल रहे हैं इसमें एक चम्मच किचन किंग, क्योंकि क्वांटिटीज जो है ज़्यादा है। और इसके बाद डाल रहे हैं हम इसमें थोड़ा अमचूर पाउडर। टेस्ट करके देख लें आप, कम ज़्यादा कर सकते हैं। धनिया पाउडर एक चम्मच अच्छे से भर के डाला है और इसको करेंगे अब मिक्स। स्वाद के अनुसार नमक। ये देखिए काफ़ी इसका मॉइस्चर जो है सूख गया है। अब हम इसमें ढेर सारा डालेंगे कटा धनिया, है ना। तो आपको मैं यहाँ से दिखाऊं, ये देखिए ऐसे बाइंड हो रहा है ये। तो ये हमने इसको सुखा लिया है गैस पे मॉइस्चर अच्छे से, और ये अब फिलिंग जो है हमारी तैयार है। अब हम इसको ना ठंडा होने की इंतज़ार करते हैं। ये देखिए बिल्कुल ठंडा हो गया है मसाला, और यहाँ मैंने ना टेस्ट करके देख लिया है। थोड़ा सा नमक कम लग रहा था, हमने नमक डाल लिया है। और आपको मैं यहाँ बताऊं, बहुत आसानी से ना हमने इसमें बेसन डाला है ना कोई और चीज़ डाली है। मटर मतलब मटर का ही पराठा हम यूज़ कर रहे हैं। ये देखिए तो इस टाइप से आसानी से भरा जाएगा। तो इस मेरे तरीके से पराठे बनाकर देखिए, बहुत ही बढ़िया बनेंगे। तो ये देखिए आटे की हम लोई तोड़ रहे हैं।
आटा बिल्कुल सॉफ्ट है, थोड़ी देर रखने के बाद अच्छा हो गया है। सूखे आटे में डस्ट करेंगे, इसको बेलेंगे और इसमें ये फिलिंग डाल देंगे। जितनी आप फिल करना चाहें, इसको चारों तरफ़ से पैक करेंगे। एक्स्ट्रा आटा हमने निकाल दिया है, इसको फिर से सूखे आटे में डस्ट करेंगे और इसको बेलेंगे। देखिए, बिल्कुल भी फट नहीं रहा है पराठा और चारों तरफ़ से ना अच्छे से इसमें ये भर जाएगा, क्योंकि हमने मटर में मॉइस्चर बिल्कुल नहीं रखा है। ना थिक बनाना है ज़्यादा पराठा, ना पतला बनाना है। और ये देखिए, आपको इतना ट्रांसपेरेंट ये लग रहा है, चारों तरफ़ से मटर इसमें अच्छे से भर गया है। अब हम इसको तवे पर सेकते हैं। ये देखिए, ये पराठा जब इधर से भी सिक जाए ना अच्छे से तो हम पलट लेंगे। और पराठे के चारों तरफ़ ना ये ऐसे सिक जाना चाहिए। अगर आप इस तरह से सेक लेंगे ना दोनों तरफ़ से कच्चा अच्छा पराठा, तो जब आप घी लगाएँगे तो पराठा फूलेगा अच्छे से। तो हम इसको पहले ये ज़रूर ध्यान रखें ये कि दोनों तरफ़ से पराठा जो है अच्छे से सिक जाए। अब हम लगाएँगे इसके ऊपर घी, घी ऑयल जिसमें भी आप बनाना चाहें। और आप देख सकते हैं पराठा हमारा फूल गया है। तो इसी ट्रिक से आप बनाएँ। गैस को अब धीमा कर दें बाद में। ये देखिए, वाव, लग रहा है ना यमी, कितना अच्छा पराठा है। और आप दूसरी तरफ़ से देखेंगे बिल्कुल ग्रीन दिख रहा है। मैं आपको इसको कट करके भी दिखाऊँगी। और इसी तरह से हमने दूसरा पराठा भी बेल कर डाल दिया है, है ना। और ये देखिए, एक ट्रिक मैं आपको बताऊँ, जब भी आप पराठा निकालें ना, आप जाली पे रखें तो आपका पराठा कभी भी आ, सौगी नहीं होगा, जैसे गीला हो जाता है ना वैसा नहीं होगा। और यहाँ मैं आपको दिखाऊं, थोड़ा पराठा गर्म है, ये देखिए, ये देखिए आप, मटर से भरा हुआ पराठा है ये, देखिए, है ना बढ़िया। और सारे में इक्वल आपको देखिए किनारों पर भी आपके अच्छे से मटर फैली हुई है। तो आप इस ट्रिक से बनाइएगा पराठा जरूर से। दूसरा पराठा भी हमने सेकना शुरू कर दिया है, घी लगा लिया है इसको, दोनों तरफ से ऐसे सेक देंगे। और ये देखिए, ये पराठा भी सिक गया है। तो करते हैं इनकी प्लेटिंग।
और ये देखिए, हमारे ये यमी से लगने वाले पराठे जो हैं वो बिल्कुल तैयार हैं। हरी चटनी के साथ हमने इसको सर्व किया है और ये दूसरा पराठा भी मैंने आपको खोल के दिखा दिया है। आटे की लेयर बहुत पतली है और फीलिंग जो है वो किनारे तक भरी हुई है। तो मटर का मौसम आ गया है। देर किस बात की है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you so much for watching my recipe.